दोस्तों अगर जो आप Oppo phone चलाते हैं ना, तो Oppo या Vivo का, इस दोनों में लगभग सिमिलर फीचर है। कोई भी कंपनी का phon चलाते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में आग लगने वाली है। क्योंकि यार इसमें मैंने ऐसे ऐसे सेटिंग के बारे में बताया है, जैसे कि phon तो चलाते हैं यार Oppo Vivo इस तरह से, लेकिन लोग नहीं उसके अंदर के फीचर को जानते हैं। तो जैसे कि देखिए ये हमारा जो मॉडल है ये Vivo का है और Oppo में भी लगभग सिमिलर फीचर होती है। तो पूरी वीडियो देखना और हम तबाही मचाएंगे यहाँ पे बैठ के, और आप सारे फीचर्स को जानकर आप भी चौंक जाएंगे। बस यार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बटन आपको दबा देना है, ताकि आप कभी ऐसी वीडियोस मिस ना कर पाएँ। और हाँ, इस वीडियो को शेयर कर दो यार, ताकि आप ही मज़े मना लो, सबको मज़े लेने दो और सबको सीखने दो इन सारे खुफिया ट्रिक के बारे में, जो कि जान पाएंगे और भी लोग। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा इस सेटिंग के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ट्रिक है। अपने फ़ोन के सेटिंग में आपको जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, आपको मिलता है अल्ट्रा गेमिंग मोड। अगर जो आप अपने फ़ोन में गेमिंग करते हो तो सबसे पहले इसे इनेबल करो, ठीक है। एक बार इसे इनेबल कर दोगे तो भाई जो आप गेम खेलोगे ना Vivo या Oppo के फ़ोन में, वो यार मक्खन की तरह चलेगा। यहाँ पे बैकग्राउंड कॉल को बंद कर सकते हो और मैसेज नोटिफिकेशन को ब्लॉक कर सकते हो। तो मतलब ये आपका एक प्राइवेट गेमिंग स्पेस बन जाता है। ये सेटिंग भी पहले ऑन कर देना, ठीक है। थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट लेना ताकि आप अच्छे अच्छे एक्शन को कैप्चर कर पाएंगे, ठीक है। अब हम यहाँ से चलेंगे हम अगले ट्रिक की ओर। ये ये भी गेमिंग वाला फीचर Oppo Vivo दोनों में मिलता है, ठीक है, अल्ट्रा गेमिंग मोड। ये हमारा दूसरा ट्रिक जो है ये भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, सभी लोगों के लिए यूजफुल भी है। इस सेटिंग को अक्सर लोग नहीं जानते हैं। जैसे देखिए फिंगरप्रिंट या फिर फेस आईडी इस तरह से रहता है नाम, उसके अंदर जब आप जाते हो ना तो आपको मिलता है डिस्प्ले दी पैटर्न ट्रैक। आप जो पैटर्न लिखोगे, जैसे आपके दोस्त वगैरह फैमिली वगैरह देख लेते होंगे आप क्या टाइप करते हैं, तो ऐसे में होता क्या है, आप जब इसे बंद रखोगे तो कोई ट्रैक नहीं कर पाएगा, चालू कर दोगे तो जैसे नॉर्मल रहता है सब में चालू ही रहता है पहले से, तो आपका जो पैटर्न दूसरे लोग भी देखेंगे, ठीक है। तो ये फीचर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा कि यार आपका जो पूरा है ना वो हैंड जो आप मूवमेंट करोगे वो कोई नहीं समझ पाएगा, क्योंकि वहाँ पे दिख दिखेगा ही नहीं किसी को। तो मतलब ये डबल फ़ायदा आपको हो जाता है। और दोस्तों अब हम चलेंगे और भी अगले खतरनाक ट्रिक की ओर, जो कि हमारा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर हमें मिलता है। इन सब के ऊपर बहुत सारे लोग ध्यान नहीं देते हैं, इनको समझ भी नहीं पाते हैं कि आखिर यार ये हमारे लिए अच्छा क्यों है। जैसे ऑनलाइन और block unwanted, online recognition and non number, ये सभी लोगों का बंद रहता है, लेकिन यार आपको ये ऑन करके रखना चाहिए, क्योंकि इसमें आपका जो है Vivo का ये सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम, इसके अंदर फीचर है जो आपके अंदर ब्लॉक I mean फालतू नंबर जो होती है, वह हैकर का नंबर होता है, या फिर कोई भी आपके बैंक को हैक करना चाहता है, मतलब पैसे कटना चाहता है आपका, तो वो जब आप ऑन रखोगे तो किसी को पता नहीं चलेगा। इसलिए इसे सेटिंग को करके रखो, इसे चालू। और यहाँ पे देखो यार परमिशन मैनेजमेंट, वहाँ से बैक आ जाओ, परमिशन मैनेजमेंट आपको मिल जाएगा। इसमें जाने के बाद आपको बहुत सारे फीचर मिलेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं एक चीज़ के बारे में बताना चाहूँगा, ऑटो स्टार्ट। ठीक है, ऑटो स्टार्ट यहाँ पे बहुत बड़ा गेम है यार। ऊपर में देखो लिखा हुआ है ऑटो स्टार्ट। इससे आपके फ़ोन का बैटरी एक दिन की जगह दो दिन चल सकता है, बारह घंटे की जगह चौबीस घंटे चल सकता है। हाँ भाई, वो कैसे? तो ऑटो स्टार्ट का मतलब होता है जो भी एप्लीकेशन ऑटो स्टार्टेड है ना, इसका मतलब ये है कि ये आपके बैकग्राउंड में ऐप रन कर रही है और आपके फ़ोन के बैटरी को ड्रेन करती है। इसलिए आप जिसे यूज करते हो उसे ही एक्टिवेट रखो बैकग्राउंड में, और बाकी बाद उसे डीएक्टिवेट कर दो। जैसे व्हाट्सएप, उसे आप चालू करके रखो, फेसबुक चालू करके रखो, जो आपको ज़्यादा यूज़ करते हैं उसे चालू करके रखें, अदरवाइज सबको बंद कर देना है फटाक से। और इसमें लगभग सभी का ऑन रहता है, तो इससे फायदा मतलब नुकसान होता है कि आपका बैटरी जल्दी जल्दी खत्म होता है और आप चिल्लाते हो कि यार बैटरी नहीं टिकता है फ़ोन का, बैटरी बैकअप कैसे बढ़ाएं। अब ऐसा दिक्कत नहीं होगा। एक आखिरी और बैटरी सेविंग ट्रिक के बारे में आपको बताना चाहूँगा। ये आपके फ़ोन में डार्क मोड होता है, अक्सर लोग इस बारे में जानते हैं लेकिन इस बारे में ध्यान वो नहीं देते हैं। डार्क मोड मतलब वो समझते हैं कि हाँ डार्क मोड है, ब्लैक हो जाएगा हमारा स्क्रीन। नहीं यार, ये होता क्या है, आपके फ़ोन में डार्क मोड जब होती है ना, तो आपके फ़ोन में जो पिक्सल है, एक एक फ़ोटो कलर जो आपको दिखता है ना, ब्लैक रेड ब्लू, वो सब जो है आपके पिक्सल जलते हैं, कलर सिस्टम से जो है वो बैटरी लेता है, उसके बाद ये आपका जो है कुछ भी दिखता है। लेकिन यहाँ पे होगा क्या, जब आपका ब्लैक रहता है तो ब्लैक रहता है सिर्फ डिस्प्ले और सभी कलर जो है वो ऑफ रहता है, तो इससे आपके फ़ोन का बैटरी डबल चलता है। तो ये फ़ायदा है डार्क मोड का। डार्क मोड में सभी आपको ब्लैक दिखते हैं और इसके फीचर के बारे में अक्सर लोग नहीं जानते हैं, क्योंकि यार वो तो बस ये सोचते हैं डार्क मोड मतलब ब्लैक है, बस इससे और कुछ नहीं होता है। तो आज के बाद आपको समझ लेना है। और डार्क मोड जो है ऐसे जगह पे यूज़ करें जहाँ पे आपको ज़्यादा लंबी दूर जाना हो, बैटरी की ज़्यादा ज़रूरत हो, दो दिन आपको चार्ज करने का व्यवस्था ना मिलेगा, ऐसे में डार्क मोड को ऑन रखो। चालीस परसेंट जो बैटरी आपका टिकेगा ना, वो आपका बीस परसेंट बैटरी ही चालीस परसेंट इतना हो जाएगा, इसलिए उसे चालू करके रखो डार्क मोड को जब बैटरी की ज़रूरत पड़े।
और हम यहाँ पे चलेंगे अगले सेटिंग की ओर, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है और इम्पोर्टेंट भी है। इसके बारे में भी अक्सर लोग ध्यान नहीं देते हैं। आपको नीचे मिलता है RAM and storage. RAM and storage में आपको जाना है, आपको मिलेगा total space, available space, RAM मिलेगा। रैम पे आपको क्लिक करना है। रैम पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे टोटल डिटेल वगैरह दिखाएगा, नीचे क्लियर रहेगा दिखने, क्लीन now, इसे आपको क्लियर कर देनी है। इससे फ़ायदा होगा कि आपके रैम में जो एप्लीकेशन चलता है उसके कैश डेटा वो ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है। तो उससे फ़ायदा बहुत बड़ा होता है आपको कि आपके बैकग्राउंड में जब वो सॉफ्टवेयर रन नहीं करेगा तो ऑब्वियसली आपके फ़ोन का बैटरी ज़्यादा टिकेगा, इसमें सोचने वाली बात नहीं है। तो इसलिए इसे आपको चालू रखना है। अब यहाँ पे चलेंगे हम अगले सेटिंग की ओर, जो कि है मोर सेटिंग के अंदर मिलता है आपको। मोर सेटिंग के अंदर बहुत सारे सेटिंग आपको दिखेंगे। आप इसमें टेंशन आपको आएगा, आप घबरा जाएंगे। आपको परमिशन मैनेजमेंट, ऐप मैनेजर सब मिलेगा। आपको ऐप मैनेजर पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए ब्यूटी मोड, इसमें देखिए स्टोरेज में इसने तीस एम बी जो है हमारा लेके रखा है। वैसे ही आपका पबजी डेढ़ जी बी लेके रखता है, तो पबजी में तो कुछ नहीं करना है, लेकिन जो फालतू जिसे आप यूज नहीं करते हैं उसे आपको क्लियर कैश कर देनी है, ठीक है। डेटा क्लियर नहीं करिएगा, बस कैश को क्लियर करिएगा, ठीक है। वैसे ही और भी देखिए एयरटेल रहता तो ये डाउनलोड करते वक्त थोड़े एम बी का। एल्बम देखिए two point one five G B, two G B का एल्बम में बना हुआ है। अब तो आप सोचोगे यार एलियर एलियन अगर एल्बम में क्लियर डाटा करेंगे सब फोटो डिलीट हो जाएगा, तो नहीं, आपका फोटो डिलीट नहीं होता है, वहाँ पर आपको समझना पड़ेगा। ऐसे आपको सबका क्लियर कैश करके रखना चाहिए। हम यहाँ पे चलेंगे एक और अगले ट्रिक की ओर, जो कि आपको अबाउट phon में जाना है, जहाँ पर आपका android वर्जन दिखता है। वहाँ पे जैसे इसमें बेसबैंड वर्जन, इस पर तीन चार बार क्लिक करोगे ना तो आपका जो है डेवलपर ऑप्शन चालू हो जाएगा। डेवलपर ऑप्शन आप तो सेटिंग में सर्च में भी कर सकते हो, या तो आपको ऑन करने के बाद यहाँ भी दिख जाता है। तो दोनों तरीके आपके पास हैं, जो आपको तरीके अच्छे लगते हैं उसे चालू करिए। डेवलपर ऑप्शन आपको जैसे ही दिखेगा इसे आप चालू कर दें। चालू कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे फीचर दिखेंगे, जैसे कि memory, RAM, bug, U S B debugging, night mode में है, क्विक सेटिंग में है, यहाँ बहुत सारे फीचर आपको मिलेंगे। O E M unlocking, boot loader lock unlock. तो यहाँ पर हमारा दो इम्पोर्टेंट सेटिंग है जिसके बारे में अक्सर लोग ध्यान नहीं देते हैं। वो पहला सेटिंग मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए फोर्स जी पी यू रेंडरिंग, इसे जब आप चालू कर देते हो तब आप इसे चालू करने के बाद जब आप गेम खेलते हो ना तो बहुत ज़्यादा फायदा होता है। आपका G P U G P U powerful हो जाता है और ज़्यादा।
ज़्यादा आपका पावर देने लगता है। Force four S M X A ये है ना, एम एस ए, इसे भी चालू कर दोगे तो आपका गेमिंग जो है वो डबल पावरफुल हो जाएगा। गेम खेलते वक्त इन दो सेटिंग को ज़रूर ऑन करके रखना, उसके बाद जो परफॉर्मेंस मिलेगा यार एक बार ज़रूर बोलोगे काश संदीप भाई ये पहले बता दिया होता, कितना मज़ा आता। बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट यहाँ दो कर देना, ठीक है, नीचे स्क्रॉल करोगे मिल जाएगा। बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट अगर आप दो कर दोगे ना तो इसमें बैकग्राउंड में चाहे आप दस एप्लीकेशन रिसेंट टैब में खोल के रखे हो, लेकिन आपका रन करेगा दो एप्लीकेशन, एक जिसे आपने ओपन करके रखा है, दूसरा जो उसके बगल में है। इससे फ़ायदा बहुत ज़्यादा होता है, बैटरी आपका बचता है यार, और सभी बैकग्राउंड में एप्लीकेशन रन नहीं करते हैं, ऑब्वियसली फ़ायदा होता है। इसे आप भी चालू करके रखना और इन सारे सेटिंग को सबके साथ भेज दो ताकि और भी लोग जानें। आपको वीडियो के नीचे कमेंट कर देना है, आप Oppo के फ़ोन चलाते हैं या Vivo के फ़ोन या Realme के या एम आई के, ज़रूर हमें कमेंट बताइए। एम आई फ़ोन का देखना चाहते हैं वीडियो, सैमसंग फ़ोन का देखना चाहते हैं वीडियो, तो